जय हिंद, welcome to Vijaypath education Palampur. आप सभी का Vijaypath Education के इस ऑनलाइन बैच में हार्दिक स्वागत है। आज हम HRTC Conductor के फर्स्ट क्लास में ट्रैफिक और रोड सिग्नल के बारे में डिस्कस करेंगे। सो फर्स्ट क्लास आपके लिए रहने वाली है। HRTC Conductor का आपका एग्ज़ाम दिसंबर मंथ में होना है और काफ़ी बड़ा एग्ज़ाम होगा और इसकी जो नोटिफिकेशन है वो आपकी सिलेबस की वो काफ़ी पहले जो है वो आपको बता दी गई है। और अभी हाल ही में इसका जो अपडेटेड सिलेबस है वो HPPSC के द्वारा जो है वो आपको दिया गया है। उसकी भी एक सेपरेट वीडियो जो है वो Vijaypath Education में आपको आ, मिल जाएगी। अगर अभी तक आपने प्ले स्टोर से Vijaypath government exam preparation app download नहीं किया है तो उसको आप डाउनलोड कीजिए। अगर आप HRTC Conductor का ऑनलाइन पेड बैच ज्वाइन करना चाहते हैं तो W W dot Vijaypath education dot com के ऊपर आप जा सकते हैं और मिनिमम सी कॉस्ट के ऊपर आप उसको परचेज कर सकते हैं। सो फर्स्ट क्लास में हम जो है वो ट्रैफिक और रोड सिग्नल के बारे में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले नंबर पे हमारे पास जो है वो हम आ, जानेंगे कि कौन-कौन से प्रतीक हैं। तो देखिए आप इसको काफ़ी ज़्यादा प्रतीकों के बारे में आज हम बात करेंगे। तो सबसे पहले नंबर पर जो है वो आप देख सकते हैं एक रेड कलर का चिन्ह दिया है और इस तरीके का जो डिज़ाइन है वो किस लिए यूज़ में किया जाता है, रुकने के लिए। तो जब भी रुकने का सिंबल आएगा तो इस तरीके का ये डिज़ाइन किया होगा। नेक्स्ट सेकंड पे आप देखिए, जब भी नीचे की तरफ एरो किया गया है तो इसका मतलब है बाएँ ओर चलना अनिवार्य है, यानी कि आपको किस दिशा में चलना है, लेफ्ट साइड चलना जो है वो क्या है, अनिवार्य है। नेक्स्ट थर्ड देखिए, थर्ड का मतलब क्या है कि रास्ता दीजिए। जब भी आपके पास कुछ इस तरीके का एरो आएगा, ये जो नंबर थर्ड के ऊपर दिया गया है, तो इसका मतलब है कि आपको क्या करना है, रास्ता देना है, रास्ता छोड़ना है आपको। नंबर फोर के ऊपर आप देखिए, इसके ऊपर एक रेड कलर का जो है वो एक बिल्कुल बीच में से सेंटर में से एक कट किया गया है, ऊपर की तरफ एक लाइन है, मतलब कि ये लाइन जो है इसका मतलब है जाना, लेकिन जब इसके ऊपर एक कट का निशान लगा दिया जाता है तो इसका मतलब यहाँ से आपका प्रवेश जो है वो क्या है, निषेध है, यहाँ से आप नहीं जा सकते। तो उसके बाद हम जानेंगे नेक्स्ट आप देखिए नंबर पाँच पे है हमारे पास आपका राइट की तरफ एक एरो दिया गया है, इसका मतलब है आप किस तरफ जाएंगे, दाईं तरफ जाएंगे, आप राइट साइड क्या करेंगे, मुड़ेंगे। नेक्स्ट नंबर छः पे है एक आदमी बनाया गया है और उसके नीचे जो है एक रास्ता बनाया गया है, इसका मतलब है कि आदमी के चलने का रास्ता, यानी कि जो लोग पैदल चलने वाले हैं उनके लिए जो है वो मार्ग ये बनाया गया है। नंबर सेवन के ऊपर आप देखिए पी लगाया गया है, पी का मतलब है पार्किंग और एरो लगाया गया है, मतलब कि यहाँ पे पार्किंग की अनुमति आपको मिलेगी।
मतलब कि आप यहाँ पे अपना व्हीकल जो है वो पार्क कर सकते हैं। लेकिन जब पी के ऊपर एक क्रॉस लगा दिया जाएगा इस तरीके से, मतलब कि आप यहाँ पे पार्किंग में अपनी गाड़ी को नहीं खड़ी कर सकते। नेक्स्ट एट पे देखिए, एक यू टर्न का एक सिंबल बनाया गया है इस तरीके से, और उसके ऊपर क्या लगा दिया, एक कट का निशान लगा दिया। तो जब भी यू टर्न का सिंबल है, मतलब उल्टा यू जब लगाया गया तो मतलब यू टर्न है, और एक कट का निशान जब भी लगाया जाएगा तो मतलब वो आपके लिए क्या है, एक बैन है। तो आपको ध्यान में रखना है, जब भी बीच में से एक सर्कल के बीच में से एक, जब भी बीच में से एक सर्कल के बीच में से एक कट लगाया जाएगा, मतलब वो चीज़ नहीं की अप्रोच में जो है वो होगी, मतलब जो चीज़ पॉसिबल है उसका अपोजिट आपको करना है। जैसे कि ये सिक्स नंबर के ऊपर अगर मैं देख रहा हूँ तो ये आदमी पैदल चलने वाले का मार्ग है, लेकिन जब मैं इसके ऊपर एक क्रॉस लगा दूंगा मतलब ये पैदल चलने का मार्ग नहीं है। तो वैसे आप जब एट में देखेंगे, एट एक्चुअल में यू टर्न है, लेकिन बीच में से जब कट लगा दिया तो मतलब ये आपका यू टर्न क्या है, निषेध है वहाँ से। नेक्स्ट देखिए, यहाँ पर नंबर नाइन के ऊपर हॉर्न का चित्र दिया गया है, एक बाजे का चित्र दिया गया है, बीच में कट लगाया, मतलब आपको यहाँ पे हॉर्न नहीं बजाना है। और ये चीज़ ज़्यादातर कहाँ पे आपने देखी है, हॉस्पिटल के बाहर देखी है, आ, फिर आपके पुलिस स्टेशन के बाहर ये चीज़ लगाई होती है, स्कूल के बाहर ये चीज़ लगाई होती है। नेक्स्ट देखिए नंबर टेन, ये जो सिंबल आपके पास कुछ इस तरीके का दिया गया है, ये जो है ये आपके एक पुल का चित्र है, पुल का चित्र है, मतलब कि पुल जो है वो आपका क्या है, थोड़ा सा भीड़ा है। भीड़ा इन द सेंस मतलब कि आप उस, जब आप उस पुल को क्रॉस करोगे तो वो क्या है, उतना खुला रोड नहीं है वो, वो थोड़ा सा क्या है, कंजस्टेड रोड है, ठीक है। तो वो जो पुल है वो कैसा है, कंजस्टेड है। नेक्स्ट यहाँ पे एक ब्लैक कलर का चिन्ह दिया है, रेड और ब्लैक में भी आपको अंतर ध्यान में रखना है। एक ब्लैक कलर का एक चित्र दिया गया है और बीच में एक लाइन लगाई गई है, मतलब कि प्रतिबंध का अंत, जहाँ पे कोई रिस्ट्रिक्शन लगाई गई है। जैसे कि आपने देखा होगा कि कई बार रास्तों का काम चला होता है तो वहाँ पे एक वो एक बोर्ड लगाया जाता है, वहाँ पर वहाँ पे लिखा जाता है कि इसके आगे जो है वो रास्ते का काम चला है, तो आप यहाँ से सावधानी से जाएं। अब जहाँ पे रास्ते का काम ख़त्म हो गया वहाँ पे इस तरीके का रोड लगाया जाता है, मतलब जो आपके लिए रिस्ट्रिक्शन लगाई गई थी यहाँ पे उसकी सारी की सारी एंडिंग है। इसके बाद आप अपनी तरफ से अपने अकॉर्डिंग जो है वो ट्रैवल कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिए नंबर बारह के ऊपर है, आ, ये जो है देखिए फिर से एक पुल की तरह ही बनाया गया है, लेकिन स्टार्टिंग से क्या है थोड़ा सा चौड़ा है, लेकिन आगे जाके क्या कर दिया इन्होंने, थोड़ा सा पतला कर दिया। मतलब ये जो रास्ता है आगे से क्या है, रिस्ट्रिक्टेड है, आगे सॉरी रिस्ट्रिक्टेड नहीं है, कंजस्टेड है, मतलब थोड़ा सा भीड़ वाला एरिया जो है, भीड़ इन द सेंस कि मतलब वहाँ से बड़ी गाड़ी जो है वो गुजरना थोड़ी सी मुश्किल है। नेक्स्ट, काफ़ी ज़्यादा सिंबल हैं जो आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, स्पेशली HRTC के जो अभी नया सिलेबस आया है उसमें आपके सिंबल जो हैं वो उसमें से दो सिंबल आपके लगभग जो हैं वो पूछे तो जाएंगे ही। नंबर थर्टीन के ऊपर आप देखिए एक रेड कलर का चित्र दिया गया है और एक स्ट्रेट लाइन है। इस स्ट्रेट लाइन के इस तरफ से दिया गया है एक चित्र, इसका मतलब जब जब आप स्ट्रेट जा रहे हैं तो पीछे वाला वाहन जो है आपको क्या करेगा, ओवरटेक करेगा, लेकिन बीच में एक लाइन लगाई गई, मतलब यहाँ से ओवरटेक आप नहीं कर सकते। ये आपके किसी जो टर्न होता है, जहाँ पे काफ़ी तीखा मोड़ है, वहाँ पर ये चीज़ें जो हैं वो लगाई जाती हैं। उसके बाद नंबर 14 के ऊपर आप देखिए, यहाँ पे एक सिंबल लगाया गया है क्रॉस का, मतलब यहाँ पे जो रोड है वो क्रॉस, क्रॉस की तरह जो है वो रोड है, मतलब वहाँ से एक इस सेंटर पॉइंट से जो रोड हैं वो कितने निकल के जा रहे हैं, इस सेंटर पॉइंट से कितने रोड निकल के जा रहे हैं, टोटल चार रोड निकल के जा रहे हैं। उसके बाद नंबर फिफ्टीन की बात करेंगे, नंबर फिफ्टीन में आपको बताया गया कि दो सिंबल बताए गए हैं, एक है ऊपर की तरफ और एक है आपका लेफ्ट की तरफ, ठीक है। तो या तो आप बाएँ चले जाइए, ठीक है, या फिर आप आगे जाएँगे, आपके लिए कंपलसरी है, ठीक है। ये जो ब्लू कलर है इसका मतलब है कंपलसरी है, यहाँ पे बजाना आपके लिए ज़रूरी है, ठीक है। नंबर सिक्सटीन के ऊपर आप देखिए, नंबर सिक्सटीन में आपके पास एक बाजे का चित्र है, हॉर्न है, लेकिन बीच में एरो नहीं है। इसका मतलब यहाँ पे आपको हॉर्न बजाना है। कोई तीखा मोड़ हो सकता है या फिर कोई एक ऐसी जगह हो सकती है जहाँ पे आ, कोई कंजेस्टेड एरिया हो, मतलब कि वहाँ पे आपको हॉर्न जो है वो बजाना ही है। नेक्स्ट देखिए नंबर सेवनटीन के ऊपर क्या है, आ, यहाँ पे आपके पास इस तरीके का एक लाइन है और इस तरीके का एक चिन्ह दिया गया है। इसका मतलब है दाएँ तरफ क्या है, राइट साइड की तरफ मोड़ा गया है, राइट साइड की तरफ क्या है, रास्ता है। तो यहाँ पे बताया गया कि राइट साइड की तरफ क्या है, रास्ता है। नंबर एटीन को आप देखिए, यहाँ पे ब्लू कलर का चित्र है बीच में और दोनों तरफ क्या है, क्रॉस लगाया गया है। ब्लू कलर का मतलब है रुकना, ठीक है, और क्रॉस लगा दिया मतलब कि क्या है, वहाँ पे आप रुक नहीं सकते, खड़े नहीं हो सकते। कोई ऐसा पब्लिक प्लेस हो सकता है जहाँ पे आपको खड़ा होना जो है वो क्या है, निषेध है। जैसे कि आ, आ, कोई खुफिया विभाग है, मान के चलते हैं इंटेलिजेंस ब्यूरो का डिपार्टमेंट है, या फिर कोई एक ऐसा डिपार्टमेंट है जहाँ पे आ, जैसे हॉस्पिटल का कोई एक ऐसा एरिया है जहाँ पे जहाँ पे आपको ज़्यादा लंबे टाइम देर तक खड़े नहीं होने दिया जा सकता, तो वहाँ पर इस सिंबल का यूज़ जो है वो किया जाता है। नेक्स्ट नाइनटीन के ऊपर आप देखिए, आगे की ओर एरो दिया गया है, मतलब आपको आगे की तरफ ही जाना है, आपके लिए आगे की तरफ ही रास्ता बनाया गया है। नंबर ट्वेंटी के ऊपर आप देखिए, एक बाइक का चित्र दिया गया है और एक कार का चित्र दिया गया है। इसका मतलब है यहाँ से आप ना तो कोई गाड़ी ले जा सकते, ना तो कोई आप मोटर व्हीकल ले जा सकते, मतलब कि यहाँ से आप कोई भी वाहन नहीं ले जा सकते। अगर यहाँ पे सिर्फ एक गाड़ी का चित्र दिया होता तो इसका मतलब सभी गाड़ियों के लिए रास्ता क्या है, बैन है, लेकिन टू व्हीकल वहाँ से जा सकते हैं। लेकिन अगर यहाँ पे दोनों का चित्र दिया है, मतलब ना तो वहाँ से टू व्हीकल जा सकते हैं, ना तो फोर व्हीकल जा सकते हैं, इसका मतलब सभी मोटर वाहनों के लिए वहाँ से कोई भी रास्ता नहीं है। उसके बाद नंबर ट्वेंटी वन के ऊपर देखेंगे, यहाँ पे बताया गया ट्रक और ट्रक के ऊपर क्रॉस है, मतलब यहाँ से ट्रक का रास्ता नहीं है। नंबर ट्वेंटी के ऊपर आप देखिए ध्यान से, नंबर ट्वेंटी में आपको बताया गया कि एक लड़का है, पैदल चल रहा है, लेकिन उसके ऊपर क्रॉस लगाया गया, मतलब पैदल चलना यहाँ पे नहीं है। नंबर ट्वेंटी थ्री, लेफ्ट तरफ एरो लगाया गया, बीच में क्रॉस लगा दिया, मतलब बाईं तरफ आपको नहीं मुड़ना है। नंबर ट्वेंटी फोर, बिल्कुल इजी इजी से आपके जो हैं ये सिंबल रहेंगे। और थोड़ा सा आप अगर आप व्हीकल चलाते हैं, अगर आपके पास गाड़ी स्कूटी कोई भी है तो आपने नॉर्मली ये व्हीकल जो है वो नॉर्मली आपने देखे होंगे, लेकिन आपके तैयारी के लिए एक बार आपको इस वीडियो को ज़रूर देखें, शेयर आप ज़रूर करें, क्योंकि आपके दिमाग में कई बार चीज़ें स्किप हो जाती हैं, तो इस वीडियो के माध्यम से वो आपके टू द पॉइंट आपको वो आपके दिमाग में रहेंगी। नंबर ट्वेंटी फोर, बीच में पचास लिखा गया है, मतलब कि आपको यहाँ से पचास किलोमीटर की स्पीड से ही आपको चलना है, पचास किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ही आपको चलना है, उससे ज़्यादा की आपकी स्पीड नहीं होनी चाहिए। नंबर ट्वेंटी फाइव के ऊपर देखते हैं, इसमें <clears throat> आपके पास आ, एरो जो है वो दोनों तरफ बनाए गए हैं, मतलब ऊपर की तरफ भी है और, और, और आपका राइट साइड भी है, मतलब आप या तो ऊपर की तरफ चले जाइए सामने, या फिर आप दाएँ मुड़ जाइए, राइट तरफ मुड़ जाइए। उसके बाद नंबर ट्वेंटी सिक्स को आप देखिए, लेफ्ट तरफ एरो बनाया गया है, मतलब आप कहाँ जाएंगे, लेफ्ट तरफ जो है वो आप मुड़ जाएंगे। नंबर ट्वेंटी सेवन को आप देखिए, यहाँ पे नीचे की तरफ एक एरो बनाया गया है, नीचे की तरफ एक एरो बनाया गया, पहले ऊपर जा रहा है फिर नीचे आ रहा है, मतलब कि एक तीखा मोड़ जो है वो यहाँ पे बनाया गया, लेकिन तीखा मोड़ है किस तरफ, दाईं तरफ है, राइट साइड है। बिल्कुल इससे अपोजिट जानेंगे। नंबर ट्वेंटी एट के ऊपर बाईं तरफ एरो बनाया है लेकिन बिल्कुल तीखा, तो इसका मतलब है रोड कैसा है आपका, तीखा है, लेकिन किस साइड है, लेफ्ट साइड है। तो हमने ये डिस्कस किए। नंबर ट्वेंटी नाइन के ऊपर देखिए, ट्वेंटी नाइन में हमारे पास, सॉरी नंबर ट्वेंटी नाइन, हाँ तो नंबर ट्वेंटी नाइन में एक एन की शेप में दिया गया है, मतलब आपका रास्ता जो है कुछ इस तरीके से है, लेकिन ये स्टार्टिंग कहाँ से हुई, स्टार्टिंग आप ध्यान से देखिए, मैं इस तरीके से चला, ठीक है, फिर किस तरफ मुड़ा, मैं राइट साइड मुड़ा, ठीक है, फिर मैं सामने की तरफ गया इस तरीके से, मतलब है तो ये घुमाव, उल्टा घुमाव है, ठीक है, मतलब मैं पहले आगे गया, मैं इसको फिर से ड्रॉ करता हूँ, पहले मैं आगे गया, फिर बिल्कुल मैं उसके पीछे आ गया, ठीक है, मैं फिर से आगे गया, तो इसका मतलब मैं उल्टा घूमा, लेकिन किस तरफ घूमा, राइट साइड घूमा। तो नंबर ट्वेंटी नाइन में यही चीज़ मेरे को यहाँ पे बतानी है कि मैं दाईं तरफ जो है वो उल्टा घूमा। अब इससे बिल्कुल अपोजिट जानेंगे, उल्टा इन कर दिया, किस तरफ आ गया, बाईं तरफ आ गया, लेफ्ट साइड आ गया, बिल्कुल उल्टी तरफ आ गया, ठीक है जी। नंबर ट्वेंटी, नंबर थर्टी वन को देखिए आप, पचास सिंबल की हमारी ये वीडियो रहेगी, उसके बाद इसका पार्ट टू भी आपको देखने को मिलेगा। नंबर थर्टी वन के ऊपर आप देखिए तो इसमें बाई शेप का जो है एक चित्र दिया गया है, इसका मतलब यहाँ पे क्या है, चौराहा है, चौराहा है, लेकिन किस आ, कितने रास्ते हैं, तीन रास्ते हैं, बाई शेप का यहाँ पे चौराहा है। उसके बाद देखिए नंबर थर्टी टू में क्या आपको क्या बताया गया, यहाँ पे फोर टी लिखा है और नीचे जो है वो एक जैसे गाड़ियों का जो टायर है उस तरीके से, या जैसे हम डंबल उठाते हैं उस तरीके का एक चित्र बनाया गया है। इसका मतलब क्या है कि यहाँ से आप मैक्सिमम फोर टन तक जो है वो लोड जो है उस ट्रक के अंदर डाल के लेके जा सकते हैं। हो सकता है कि वो रास्ता जो है वो उतना अच्छा ना हो, या फिर वहाँ से कोई एक ऐसा पुल हो जो चार टन से ज़्यादा वजन जो है वो ना आ, उसको झेल सकता हो, तो इसलिए ये चित्र भी कई बार जो है वो बनाया जाता है। आपने देखा होगा अगर आप नूरपुर साइड अगर जाएँ, वहाँ पे काफ़ी पुराना पुल है, कोटला पुल है आई थिंक, तो वहाँ पे भी कुछ इस तरीके का जो चित्र जो है वो वहाँ पे लगाया गया है। वहाँ पे लिखा गया है टेन टी वहाँ पे शायद लिखा गया है कि दस टन से ज़्यादा वजन वाले इस पुराने पुल से जो है वो क्रॉस ना करें। अब तो हाल ही में नया पुल वहाँ पे जो है वो बन गया है, लेकिन वहाँ पे काफ़ी टाइम पहले जो है वो इस तरीके का चित्र जो है वो वहाँ पे बना था। उसके बाद नेक्स्ट देखिए नंबर थर्टी थ्री हमारे पास रहेगा। ये सर्कुलर की फॉर्म में जो है एरो एरो दिए गए हैं। इसका मतलब है आपको किस तरीके से घूमना है, सर्कुलर की फॉर्म में घूमना है। और इस तरीके के सबसे ज़्यादा चित्र जो है आपके चंडीगढ़ या फिर दिल्ली की सिटी में जो है वो लगाए जाते हैं। ठीक है जी, तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी। जब हम सर्कुलर में कोई चीज़ घुमाते हैं तो वहाँ पर इस तरीके का सिंबल लगता है। नंबर थर्टी फोर को आप देखिए, यहाँ पर जो आपका सिंबल है वो किस तरह का है, एक रास्ता इस तरीके का दिया गया है, लेकिन उसके बीच में एक इस तरीके का नीचे की तरफ एक बिल्कुल हल्का सा एक डाउन की तरफ में कोई चीज़ बनाई गई है, मतलब वहाँ पे क्या है, गड्ढा है, खतरनाक क्या है, गड्ढा है। तो ये गड्ढे का चित्र है, ये भी आपको ध्यान में रखना। नंबर थर्टी फाइव को आप ध्यान से देखिए, यहाँ पे ऊपर की तरफ एरो है, लेकिन राइट तरफ इसको क्या किया गया है, क्रॉस किया गया है। मतलब कि इसका मतलब है आप राइट तरफ भी क्या कर सकते हैं, टर्न कर सकते हैं। बिल्कुल इससे अपोजिट जो है वो नंबर थर्टी सिक्स के ऊपर रहेगा, बिल्कुल अपोजिट इसका चित्र दिया गया है, लेकिन आप इस तरफ कब मुड़ेंगे, आप मुड़ेंगे बाईं तरफ, मतलब कि लेफ्ट साइड आपको यहाँ पे मुड़ना है। ठीक है, नंबर थर्टी सेवन को हम ध्यान से देखेंगे। थर्टी सेवन को आप देखिए, थर्टी सेवन में जो है वो क्या बनाया गया, देखिए रास्ते का चित्र है, लेकिन एक सांप की आकृति का रास्ता बनाया गया है, इस तरीके का गाड़ी आ रही है, इसका मतलब वहाँ पे क्या है, फिसलन है, वहाँ पे क्या है, फिसलन है। तो ये चित्र जो है वो थर्टी सेवन में आपका फिसलन वाली सड़क को जो है वो दर्शाता है। कई बार ज़्यादा बारिश की वजह से क्या हो जाता है, आ, आ, फिसलन हो जाती है, या फिर अगर कोई कहीं पे अगर कोई एक्सीडेंट हुआ है, पेट्रोल वाली गाड़ी या फिर जैसे जो टैंकर होते हैं, आ, जो ट्रक जो हैं वो पेट्रोल लेके जाते हैं, डीजल लेके जाते हैं, अगर उसका एक्सीडेंट हो गया, पूरे रास्ते रास्ते में क्या हो गया, पेट्रोल गिर गया, तो वहाँ पर क्या करते हैं, जो रोड हमारा नेशनल हाईवे ऑफ अथॉरिटी जो है वो वहाँ पे इस तरीके के सिंबल लगाती है कुछ टाइम के लिए कि यहाँ पे रास्ता क्या है, फिसलन वाला है। नेक्स्ट देखिए नंबर थर्टी एट है, गाड़ी आ रही है लेकिन बीच में क्या है, छोटे-छोटे जो है एक कंकर जैसे जो आपको दिख रहे हैं, तो इसका मतलब यहाँ पे बजरी गिरी हुई है, रेत हो सकती है, यहाँ पे स्किट होने का जो है वो ज़्यादा चांस है।
नेक्स्ट थर्टी नाइन में सिंबल से ही देखने का पता चल रहा है, साइकिल का चित्र बनाया गया है और नीचे बिल्कुल छोटे छोटे डॉट बनाए गए हैं, इसका मतलब यहाँ से आप साइकिल को क्रॉस कर सकते हैं, ठीक है जी। नेक्स्ट देखिए नंबर फोर्टी, नंबर फोर्टी जो है आपने ज़्यादातर हिमाचल में देखा होगा, या हमारे यहाँ पे Palampur में तो इसको लगाया भी गया है, क्योंकि यहाँ पे एक भैंस या फिर गाय का एक चित्र दिया गया है, मतलब कि सड़क पर मवेश, मवेशियों की संभावना है, मतलब कि आवारा पशु जो हैं यहाँ पर क्या है घूमते हैं, तो आपको सावधानी से क्या है रोड के ऊपर चलना है। नेक्स्ट फोर्टी वन, ये तो बिल्कुल इजी है, आपने ज़्यादातर जगह पे देखा होगा, आपने आसपास देखा होगा, एक बच्चा दौड़ रहा है, इसका मतलब आगे क्या है स्कूल है, तो आपको वहीं से समझना है कि ये सिंबल बता के रहा आगे स्कूल है, लेकिन आपको कंट्रोल करना, अपने व्हीकल को क्या करना है कंट्रोल करना है, उसकी स्पीड लिमिट को कम करना है, गियर के वो डाउन करना है। बड़े ज़्यादा क्वेश्चन जो है वो यहाँ से आपके बनेंगे। नंबर फोर्टी टू को ध्यान से देखिए, यहाँ पे एक वर्कर है, उसके हाथ में एक बेलचा है और मिट्टी को या फिर रेत को वो उठा रहा है, इसका मतलब यहाँ पे काम चल रहा है, यहाँ पे जो वर्क है वो इन द प्रोसेस है। नंबर फोर्टी थ्री को ध्यान से देखिए, एक पहाड़ जैसी आकृति का चित्र है और उससे एक पत्थर जैसे जो है वो कंकर जैसे गिरते हुए दिखाई दे रहे हैं, इसका मतलब यहाँ से चट्टानें क्या हैं गिर रही हैं, चट्टानें क्या हैं गिर रही हैं, ठीक है जी। नेक्स्ट फोर्टी फोर को देखिए, नंबर फोर्टी फोर है आपके पास, इसमें एक चाय का चित्र जो है वो दिया गया है, मतलब कि आप चाय के लिए जो है वो जलपान के लिए यहाँ पे रुक सकते हैं, आपको ताजगी जो है वो यहाँ पे मिलेगी, ठीक है जी। नेक्स्ट नंबर फोर्टी फाइव को ध्यान से देखिए आप, नंबर फोर्टी फाइव में एक गाड़ी जो है वो ऊपर की ओर चढ़ रही है, इसका मतलब है यहाँ पे खड़ी चढ़ाई है, खड़ी चढ़ना यहाँ पे इस चित्र का जो है वो असली मतलब है। इससे बिल्कुल अगर मैं अपोजिट लेके जाऊं, गाड़ी नीचे की तरफ उतर रही है, इसका मतलब यहाँ पे काफ़ी नीचे की तरफ जो है वो क्या है उतरन है, तो गाड़ी को ध्यान से इसको चलाएं, अपना गियर जो है वो डाउन करें, स्पीड को कम करें, ब्रेक के ऊपर अपना पाँव रखें, तो ये इसका जो है वो मीनिंग है। नंबर फोर्टी सेवन को ध्यान से देखिए, एक हाथ जैसा चित्र जो है वो बनाया गया है, अगर थोड़ा सा ध्यान से अगर आप इसको देखें तो पीछे से रोड जो है वो पतला है, लेकिन आगे जो है रोड खुला है, मतलब आगे जो रास्ता है वो काफ़ी खुला है, आगे रास्ता काफ़ी चौड़ा है। लेकिन अगर बिल्कुल इसके अपोजिट जाएं तो मतलब कि आगे से रास्ता अगर खुला है तो पीछे से क्या है थोड़ा सा संगड़ा है, ठीक है। नंबर फोर्टी एट को ध्यान से देखिए, इसमें बताया गया है कि ये जो रास्ता बीच में दो लाइनें लगाई गई हैं, मतलब ये रास्ता है और बीच में एक अंडाकार शेप में, यहाँ पे मैं थोड़ा सा ड्रॉ करता हूँ, यहाँ पे अगर आप इसको देखें तो कुछ इस तरीके का ये रास्ता बन गया, ठीक है। यहाँ पे ये इस तरीके के कैप्सूल जैसे बनाए गए हैं, ठीक है, और बीच में क्या है गैप है, मतलब यहाँ पे गाड़ियों के बीच क्या होना चाहिए गैप होना चाहिए। और मिनिमम आप ध्यान रखें पाँच मीटर का गैप गाड़ियों के बीच होता है। ये क्वेश्चन भी आपके पेपर में जो है वो पूछा जा सकता है। जब आप एक भीड़ वाले एरिया में चल रहे हैं तो आपको अपनी गाड़ी जो है वो दूसरे व्हीकल से पाँच मीटर की मिनिमम पाँच मीटर की दूरी के ऊपर आपको रखनी है, ठीक है जी। नेक्स्ट ये हमारे कितने हो गए फोर्टी एट हो गए, ठीक है।
नेक्स्ट देखिए 49 है हमारे पास, 49 कुछ इस तरीके का है, ठीक है। तो जब भी आपके पास रास्ता कुछ इस तरीके का अगर आएगा, इस तरीके का, ठीक है, बीच में क्या है, ये मैंने एक चित्र बनाया है ईंट जैसा, इसका मतलब रास्ता प्लेन है, लेकिन जब ईंट के बीच में मैंने क्या कर दिया, एक गड्ढा कर दिया, ठीक है, यहाँ से मैं क्या करता हूँ, एक गड्ढा बनाता हूँ, जैसे आप ये देखिए, ये ईंट बन गई, ठीक है, यहाँ से मैंने क्या किया, इसको तोड़ा और यहाँ से मैंने इसको नीचे की तरफ जोड़ दिया, ठीक है। इसका मतलब क्या है, सड़क के बीच में क्या है, गड्ढा है। लेकिन जब आप 49 वाली पिक्चर को ध्यान से देखेंगे तो सड़क के बीच गड्ढा नहीं है, अब गड्ढा कहाँ है, ऊपर की तरफ कर दिया, मतलब रास्ता कैसा है, कठोर है, उसमें पत्थर हो सकते हैं, जंप उसमें जो है वो लग सकते हैं, ठीक है। उसके बाद, अ, लास्ट है आज की इस क्लास का नंबर 50, एक चित्र बनाया गया है, उसको थोड़ा सा आप देखिए, इसका मतलब होता है बैरियर। आगे क्या है, बैरियर है, आपसे जो है वो टैक्स जो है वो वहाँ से लिया जा सकता है। आप यहाँ पे देखिए एक, अ, जैसे वो फास्ट टैग का जो, अ, वैसा होता है, एक हाउस जैसा बनाया है और बीच में एक वो डंडा जैसा जो लगाते हैं जिससे आपकी गाड़ी जो है वो रुक जाती है, फिर डंडा आपका ऊपर चला जाता है तो गाड़ी आगे चली जाती है। इसका मतलब आगे क्या है, एक बैरियर है, ठीक है। अ, नॉर्मल बैरियर भी हो सकता है, आपके टैक्स रिलेटेड बैरियर भी, जहाँ से टोल टैक्स लिया जाता है वो भी आपका हो सकता है। तो क्लास आपको कैसी लगी, ऐसी ही क्लासेस आपको जो है वो डेली HRTC स्पेशल बैच में आपको देखने को मिलेंगी। हमारी मैथ रीजनिंग जीके की क्लासेस भी हमारी स्टार्ट हो चुकी हैं। अगर अभी तक आपने Vijaypath Education ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो ऐप आप डाउनलोड कीजिए। उसमें HRTC का हमारा अभी तक जो बैच है वो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट उसको चलाया गया है। कुछ टाइम के बाद हम उसको जो है वो पेड की कैटेगरी में रखेंगे, तो बिल्कुल नॉमिनल सा प्राइस हमारा उसका रहेगा। तो, अ, आप अपनी तैयारी को काफ़ी बेहतरीन बनाने के लिए उस बैच को आप परचेज़ कर सकते हैं। जल्दी ही मैं नेक्स्ट क्लास के साथ आपसे मिलूंगा, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय हिमाचल।